आज मैं ड्रीम इलेवन फुटबॉल की टीम प्रोवाइड करूंगा। जी यहाँ पर से मैच है A League का, Australian league Perth Glory FC बनाम Melbourne City FC के बीच जो मैच है, मैं उसी का ही टीम प्रोवाइड करूंगा गाइस। तो मेरे साथ ये वीडियो लास्ट तक देखिए, मैं जो भी अपडेट दूंगा, जो भी सजेस्टेड प्लेयर के बारे में बोलूँगा, आप उसके हिसाब से खुद का भी टीम बना के जा सकते हो। तो गाइस यहाँ पर से मेरा Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा गाइस, आप जाके वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हो मेरे चैनल पे, मैं वहाँ पर फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा। तो यहाँ पर से आज का जो मैच है A League का, यह है Perth Glory versus Melbourne City के बीच मैच। यह मैच खेला जाएगा HBF park stadium, जो पार्थ ग्लोरी का अपना होम ग्राउंड है। ये मैच स्टार्ट होंगे आज इंडियन टाइम चार बज के पैंतीस मिनट पे। हेड टू हेड का जो रिकॉर्ड है दोनों टीम के बीच, पिछले पाँच मैच खेले गए हैं। तो यहाँ पर से पार्थ ग्लोरी एक बार जीता है, मेलबोर्न सिटी तीन बार जीता है और ड्रॉ दोनों के बीच एक बार हुआ है। और यहाँ पर से लास्ट मैच में पार्थ ग्लोरी के साथ मेलबोर्न सिटी के दो दो से ड्रॉ हुआ था। और यहाँ पर से पार्थ ग्लोरी आज का मैच जो स्टार्ट करने जाएंगे, पिछले पाँच मैच का जो रिकॉर्ड है एक ड्रॉ और तीन चार मैच हारे हैं। उनका परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब चल रहा है और लास्ट मैच में पार्थ ग्लोरी ने वेस्टर्न सिडनी वंडर्स के साथ एक एक से सिर्फ ड्रॉ किया था। अभी तक पूरा सीजन पे 25 मैच खेला है, तीन मैच जीता है, छः मैच ड्रॉ किया है और 16 मैच हारे हैं। उनके पास टोटल पॉइंट है पंद्रह और अभी तक ग्रुप स्टैंडिंग पे है बारह नंबर पे। और यहाँ पर से उनका परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब चल रहा है। पार्थ ग्लोरी आज का मैच जो स्टार्ट करने जाएंगे चार चार दो से, गोलकीपर पे रहेंगे ग्लोवर। यहाँ पर से जो यहाँ पर से डिफेंड काफ़ी चेंज हो रहा है क्योंकि यहाँ पर से मैच हार रहा है और काफ़ी बढ़िया यहाँ पर से परफॉर्मर नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर से चेंज करके खिला रहा है कोच। लेफ्ट बैक पे फोर्डे, राइट बैक पे राउलिंस, सेंट्रल डिफेंड पे मुइर और लचमैन, जिनमें से यहाँ पर से लचमैन काफ़ी बेटर ऑप्शन रहेंगे आप लेना चाहते हो तो। यहाँ पर से लेफ्ट मिडफील्ड पे स्टार्ट करेंगे फिट्जगेराल्ड, यहाँ पर से राइट से स्टार्ट करेंगे गिलरॉय, गिलरॉय का एक गोल दो असिस्ट है। और मिडिल पे रहेंगे टीमिंस और ऑक्सबोरो, टीमिंस का यहाँ पर से एक गोल है। और यहाँ पर से स्टार्ट करेंगे स्ट्राइकर पे रहेंगे स्टारिच और फर्नोली। फर्नोली काफ़ी इंपॉर्टेंट चॉइस है, यहाँ पर से फर्नोली का आठ गोल अभी तक सीजन पे है यहाँ पर से, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। उनका डिफेंड काफ़ी ख़राब है पार्थ ग्लोरी का और यहाँ पर से एकमात्र खिलाड़ी के हिसाब से टीम नहीं चलता है, तो यहाँ पर से फर्नोली काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है आज के मैच के लिए। मेलबोर्न सिटी की तरफ से आज का मैच खेलने जाएंगे, जैसे पिछले पाँच मैच में चार मैच जीता, एक मैच हारा है। एएफसी कप का स्टैटिक्स छोड़ के ये स्टैटिक्स मैं बता रहा हूँ ओनली A League का।
लास्ट मैच में मेलबोर्न सिटी और मेलबोर्न विक्ट्री के साथ मैच हुआ था, जिनमें से तीन जीरो से मेलबोर्न सिटी ने मैच हारे थे और अभी तक ग्रुप स्टैंडिंग पे तीन नंबर पे है और अभी तक चौबीस मैच खेला है, तेरह मैच जीता है, सात मैच ड्रॉ किया है, चार मैच हारे हैं। उनके पास छेचालीस पॉइंट है और दो पॉइंट दूर है वेस्टर्न यूनाइटेड के हिसाब से। मेलबोर्न विक्ट्री जो आज का मैच स्टार्ट करेंगे चार दो तीन एक से। गाइस यहाँ पर से छोटा सा भूल है, जैसे यहाँ पर से ग्रुप स्टैंडिंग पे यहाँ पर से मेलबोर्न सिटी नंबर वन पे है। तो आज का मैच स्टार्ट करने जाएंगे रेड्डी गोलकीपर पे। लेफ्ट बैक पे स्टार्ट करेंगे जैमिनसन, उनका नेशनल टीम के खिलाड़ी, ऑस्ट्रेलिया काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, चार असिस्ट अभी तक दाग चुका है। राइट बैक पे जैनकिंसन स्टार्ट करेंगे, दो गोल, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। सेंट्रल डिफेंस पे रहेंगे गुड और ग्रिप्स, गुड का तीन गोल एक असिस्ट, ग्रिप्स का एक असिस्ट। ये चार ही डिफेंडर काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और यहाँ पर से गिफ्ट को आप छोड़ भी सकते हैं, उसके साथ हिसाब से आप लचमैन को ट्राई कर सकते हो पार्थ ग्लोरी के। मिडफील्ड पर रहेंगे मेटा कैल्फे और बार्नन गियर। मेटा कैल्फे का दो गोल पाँच असिस्ट है और बार्नी गियर का पाँच गोल छः असिस्ट है, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट चॉइस है। मिडफील्ड पर रहेंगे यहाँ पर से लेकी, यहाँ पर से रहेंगे लेकीच, टीलो और यहाँ पर से रहेंगे नबाउट, ये तीन खिलाड़ी रहेंगे। लेकिच का अभी तक नौ गोल चार असिस्ट है। आज का मैच खेल भी सकते हैं ना भी खेल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर से काफ़ी गैप गया है, एफसी कप को उनको यहाँ पर से छुट्टी मिला है, तो लेकिन आज का मैच खेल भी सकते हैं ना भी खेल सकता है। उसके बाद मिडिल पे रहेंगे टिल्लो, स्टार्ट करेंगे यहाँ पर से नब्बाउट। नब्बाउट का पाँच गोल छः असिस्ट है और टीलो का चार गोल पाँच असिस्ट है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उनका सेक्शन पे। और उनका जो स्ट्राइकर है मकलान, ये नेशनल टीम के खिलाड़ी भी है, चौदह गोल दो असिस्ट लगा चुका है ये खिलाड़ी और काफ़ी बढ़िया ताबड़तोड़ पीक है यहाँ पर से मेलबोर्न सिटी के। मैं बोलूँगा साथ ही खिलाड़ी आप मेलबोर्न सिटी के साथ ही जाओ। तो गाइस अब मैं टीम क्रिएट करूँगा Perth Glory versus Melbourne City FC के बीच जो मैच है। फर्स्ट यहाँ पर से गोलकीपर का जो चॉइस रहेंगे, यहाँ पर से गोलकीपर ऑप्शन पे दो चॉइस रहेंगे, एक है ग्लोबर और एक है रेड्डी। आप किसी के साथ भी जा सकते हो, मैं बोलूँगा आप यहाँ पर से रेड्डी के साथ जाओ, क्योंकि यहाँ पर से मेलबोर्न सिटी का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है और सात खिलाड़ी खेल सकता है। यहाँ पर से एक ही प्रॉब्लम है, क्योंकि गोलकीपर उनके लोग ट्राई करते हैं काफ़ी, यहाँ पर से जोन्स भी को ट्राई वो कर सकता है, कुक को भी ट्राई कर सकता है, क्योंकि गोल खा रहा है, अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है यहाँ पर से पार्थ ग्लोरी का। तो यहाँ पर से डिफेंडर, यहाँ पर से गुड को पिक करूँगा।
उसके बाद यहाँ पर से पिक करूँगा ग्रिप्ट को और यहाँ पर से जैमिनसन को पिक करूँगा। यहाँ पर से उनका निजी स्कोर काफ़ी बढ़िया है, जैसे यहाँ पर से जैनकिंसन को पिक किया। यहाँ पर से उनका जो निजी स्कोर है, यहाँ पर से लैचमैन का अपने पर्सनल स्कोर काफ़ी बढ़िया है, बल्कि गिलरॉय के भी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन है। इन दोनों को आप ट्राई कर सकते हो, दोनों से एक भी लोग को आप ट्राई कर सकते हो। मिडफील्डर ऑप्शन पे यहाँ पर से बांडन गेयर को पिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर से जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चॉइस फिरजर गर्ल पार्थ ग्लोरी की तरफ से पिक करूँगा। यहाँ पर से जो काफ़ी इंपॉर्टेंट, अगर आज का मैच यहाँ पर से गोमुल का भी स्टार्ट कर सकता है, यहाँ पर से लेकिच को बैठा भी सकता है अपने टीम मैनेजमेंट। स्ट्राइकर ऑप्शन पे फर्नोली को पिक करूँगा। उसके बाद मिकलान के साथ जाऊँगा और यहाँ पर से नबाउट को पिक करूँगा। ये तीन चॉइस के साथ जाऊँगा तो यहाँ पर से मुझको 8.5 क्रेडिट बच गया। तो यहाँ पर से मैं ऑक्सबोर्ड को मुझको पिक करना पड़ेगा। यहाँ पर से छोटा सा चेंज आप टीलो को भी रख सकते हो, ये भी काफ़ी शानदार पिक हो सकता है मेलबोर्न सिटी की तरफ से। तो गाइस अभी तक ये मेरा फाइनल टीम रहेंगे, आप छोटा छोटा चेंज कर सकते हो, मैं जो अपडेट दिया उसके हिसाब से। तो यहाँ पर से कैप्टन का सेक्शन पे मैकलान काफ़ी बढ़िया है, नबाउट भी काफ़ी बढ़िया है, बांडन गेओर फर्नाली अगर पार्थ ग्लोरी गोल दागेगा ये गोल दाग सकता है फर्नाली। तो यहाँ पर से आप captain vice captain grand league option पे यहाँ पर से आप बूट को ट्राई कर सकते हो, जैमिसन को ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग चॉइस पे काफ़ी बढ़िया हो सकता है ये सब खिलाड़ी। तो ऑल द बेस्ट गाइस, मैं फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा मेरा Telegram Channel पे, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है गाइस। ऑल द बेस्ट आज के मैच के लिए, बाय बाय।